Hello friends, this is Vikash Jha from Kite Technical Institute and friends आज के इस वीडियो टॉपिक्स में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे हम लोग मैट्रिक इंटर के result sheet को बनाते हैं इनटू द MS excel. और मैं यहाँ पे वर्जन जो यूज़ कर रहा हूँ एक्सेल का 2019। बाय द वे आप किसी भी वर्जन में इन इस चीज़ों को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग कैसे इन चीज़ों को कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कुछ टैबलेट जो ऑप्शंस है यहाँ पे डिफाइन कर लेते हैं क्या क्या रखना है हमें इन चीज़ों को बनाने के लिए। तो चलिए मैं इसे फटाफट बना देता हूँ। ठीक है, तो हमारी डेटा बन चुकी है। अब मैं यहाँ पे आपको पहले सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे टोटल करते हैं। तो टोटल करने का जो प्रोसीजर है, आप यहाँ पे इज इक्वल टू एंड आप यहाँ पे सम का formula यूज़ कर लो। सम का formula यूज़ करने के बाद हमें रेंज को मैनेज करना होगा। तो ब्रैकेट आप स्टार्ट करो शिफ्ट के साथ, ब्रैकेट स्टार्ट एंड यहाँ पे बताया जा रहा है नंबर वन जहाँ से जहाँ तक आपको ऐड करना है। तो मुझे ऐड करना है सबसे पहले वाले का, अमित का। तो यहाँ से आप यहाँ से लेके यहाँ तक आप सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद bracket close and enter button press करो, तो आप देखोगे आ गया, ठीक है ना। फिर आप कर्सर इस वाले पे रखो 399 पे, और देखो यहाँ पे पॉइंट शो कर रहा है, इस पर डबल क्लिक करके ड्रैग कर लो। या तो डबल क्लिक करो या तो आप नीचे ड्रैग कर सकते हो, तो ऑटोमेटिक सबका जो है टोटल मार्क जनरेट हो गया है ना। नेक्स्ट पार्ट है हमारा परसेंटेज, कि हम लोग परसेंटेज को कैसे फाइंड आउट करेंगे। सो आप यहाँ पे इज इक्वल टू परसेंटेज निकालने के लिए आपको जो ऑब्टेन मार्क्स है, ऑब्टेन मार्क्स किसमें है, इस वाले सेल में 399 ऑब्टेन मार्क्स है। आप इस पर क्लिक करो, डिवाइडेड बाय का चिन्ह एंड ऑब्टेन मार्क्स के बाद हमें ये पता होना चाहिए कि टोटल मार्क कितना है, फुल मार्क कितना है। तो 100 100 का है टोटल, टोटल पांच सब्जेक्ट है तो 500 एंड यहाँ से एंटर बटन प्रेस करो तो आंसर जो है हमारा वो पॉइंट में जनरेट हो रहा है। तो आप क्या करो, सबसे पहले आप इस पर कर्सर रखो, देन होम टैब में आ जाओ, कोई भी वर्जन में हो कोई दिक्कत नहीं है। ये नंबर वाले ग्रुप में आप देखोगे यहाँ पे एक ऑप्शन शो कर रहा है परसेंटेज, बस परसेंटेज पे आप क्लिक करो, ऑटोमेटिक परसेंट जनरेट हो गया। फिर ये जो पॉइंट आपको शो कर रहा है यहाँ पे आप जाओ एंड नीचे तक ड्रैग कर लो जहां तक आपको निकालना है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक फाइंड आउट हो गया। नेक्स्ट आ रहा है रिजल्ट। अब हमें ये पता करना है कि ये बंदा पास है या फेल है। तो देखो मैटर क्या होता है, अकॉर्डिंग टू बिहार बोर्ड या अकॉर्डिंग टू सीबीएसई बोर्ड या सब में कुछ ना कुछ अपना एक रूल्स होता है हमारा। एक रूल्स क्या होता है कि अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट में 30 मार्क्स या 33 मार्क्स से कम है, जो भी आपका कंडीशंस है, तो वो क्या होता है, फेल होता है। चाहे आपका परसेंटेज कितना भी हो उससे कोई मतलब नहीं होता है।
अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट में 30 मार्क्स से कम है तो फिर आप फेल कहलाओगे। तो सबसे पहले हम लोग इस रिजल्ट में ये फाइंड आउट करेंगे कि आप पास हो या फेल हो। अगर बंदा पास होता है तब हम लोग उसको Division प्रोवाइड करेंगे कि फर्स्ट हुआ, सेकंड हुआ, थर्ड हुआ। तो पहले हमें फाइंड आउट करना है पास एंड फेल का ऑप्शन, है ना। तो इसके लिए आप formula यूज कर सकते हो इफ एंड एंड वाला। तो हम लोग यहाँ पे प्रेस करते हैं इज इक्वल टू इफ, ब्रैकेट में एंड ऑपरेटर यूज करते हैं, A N D and, okay. Then यहाँ पे मैं लॉजिक लगाता हूँ इफ एंड एंड। सबसे पहले मैं चेक करता हूँ हिंदी को, तो ये कौन से वाले सेल में, अमित का C two, C two greater than, मान के चलो हमारे केसेस में कंडीशन है कि अगर जो 30 से नीचे है वो फेल होगा, तो मैं यहाँ पे ना C two greater than twenty nine, अगर ये ग्रेटर देन 29 है, कॉमा, इंग्लिश वाले सब्जेक्ट को भी चेक करते हैं, D two greater than 29, comma, math E two greater than 29, मतलब सारे सब्जेक्ट को आप चेक कर लो, कॉमा, एस एस टी के लिए भी F two greater than 29, and एक और बच रहा है, comma, G two greater than 29। अगर ऐसा है तो आप क्या करो, कॉमा, वो क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। सो, इस वाले सेल में मैं यहां पर टाइप करता हूं pass, P A double S pass, otherwise वो क्या हो जाएगा, फेल। तो पहले इस कंडीशंस को आपको फॉलो कर लेना है, है ना। आपने कितना ब्रैकेट ओपन किया, एक ब्रैकेट ओपन किया, एंटर बटन प्रेस करता हूं। तो ऐसे वाले केसेस में क्या है कि देखो इसमें इसके किसी भी सब्जेक्ट में 30 मार्क्स से कम नहीं है और ये पास है, तो मैं इसको नीचे तक ड्रैग करता हूं, अभी खुद पता चल जाएगा कौन फेल है कौन पास है। देखो इसका है परसेंटेज 60% ये बंदा लाया है, कौन है, ऋषि, बट ये फेल है। ऐसा करता हूं मैं यहाँ पे एक लॉजिक लगा देता हूँ पास फेल के लिए। यहाँ पे मैं ना एक कंडीशनल फॉर्मेटिंग यूज करता हूँ कि जो फेल हो वो रेड कलर में हाईलाइट हो जाए। तो मैं यहाँ से आऊँगा कंडीशनल फॉर्मेटिंग में एंड यहाँ से आप आ जाओ हाईलाइट कलर में and then text that contains, इसमें मैं चूज कर लेता हूँ कि जो फेल हो, एफ ए आई एल, जो फेल हो वो रेड कलर में हाईलाइट हो जाए। ओके, अभी देखो इसमें दो बंदा शो कर रहा है, रोहित एंड ऋषि, जो फेल है। तो क्यों फेल है, एक का तो चौवन परसेंट है, इस बेसिस पे तो पास होना चाहिए, बट बट देखो आप ये हिंदी वाले सब्जेक्ट में इसका ट्वेंटी मार्क्स है, ट्वेंटी सिक्स मार्क्स है, मतलब थर्टी से कम है। और ऋषि का मैं चेक करता हूँ, ऋषि जो है आ, ये साइंस वाले सब्जेक्ट में ट्वेंटी थ्री मार्क्स है, तो इस केसेस में ये फेल है, है ना। तो इस तरीके से आपका पास फेल का मैनेजमेंट हो गया। अब जो जो पास है मैं उसे केवल Division प्रोवाइड करूंगा, है ना। तो Division के लिए क्या formula यूज करता हूं मैं, तो इज इक्वल टू इफ, मैं यहां यूज करता हूं इफ वाले formula के थ्रू, इफ अगर ये वाला सेल अगर अमित का जो वैल्यू है J2 में, अगर ये बंदा यहाँ पे पास लिखा हुआ होगा, पी ए डबल एस लिखा हुआ होगा, सॉरी फेल से करता हूं मैं इसको वर्क, अगर फेल लिखा हुआ होगा, अगर ये वैल्यू में लिखा हुआ होगा फेल, तो हमारा फॉर्मूला यहीं पे रुक जाए, ऐसे केसेस में यहाँ पे एफ प्रिंट हो जाए, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है, फेल नहीं लिखा हुआ है, तब हमारा कंडीशन Division के लिए रन स्टार्ट हो जाए, है ना। तो अब मैं यहाँ पे यूज करता हूं, ऐसा केसेस है तो फेल, नहीं तो फिर से इफ, और परसेंटेज के आधार पे, इफ सॉरी परसेंटेज के आधार पे चलना है अब हमें, इफ ये वाली वैल्यू मतलब I two greater than is equal to sixty percent, मान के चलो आपने सिक्सटी परसेंट में इसे फर्स्ट प्रोवाइड किया है, अगर सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा या बराबर हो तो वहां पे प्रिंट हो जाए क्या हम चाहते हैं, वहां पे प्रिंट हो जाए one one S T first, है ना, कॉमा इफ ब्रैकेट स्टार्ट ये सेम वैल्यू मतलब I two greater than is equal to forty five percent हो, सो वो क्या हो जाए सेकंड टू एन डी ये प्रिंट हो जाए, comma if I two greater than is equal to thirty percent हो तो वो क्या हो जाए थ्री आर डी थर्ड हो जाए print, sorry three R D third, ठीक है। नाउ हमने कितना ब्रैकेट ओपन किया है, एक ब्रैकेट, दो ब्रैकेट, तीन ब्रैकेट मैंने ऑन किया और एंटर बटन मैं प्रेस करूंगा, ठीक है ना। तो आई थिंक मैंने अपने केसेस में चार ब्रैकेट ऑन किया था, तो चार ब्रैकेट आपको बंद करना है, ठीक है। ओके, बंद करने के बाद देखो ऑटोमेटिक ये फर्स्ट दे दिया, एंड यहाँ से जैसे मैं नीचे ड्रैग करूंगा तो देखो जो फेल है ऑटोमेटिक वहां पे एफ प्रिंट हो गया, है ना। एफ प्रिंट हो जाने का मतलब ये फेल है तो यहीं पे ये फेल हो गया तो इसको कोई Division प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, एंड देन जो फर्स्ट सेकंड है वो प्रॉपर यहाँ पे मैनेज हो गया, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है हमारी अब रैंक की, कि हम लोग अब रैंक देंगे, हमारा रैंक किसके आधार पे निकलेगा, परसेंटेज के आधार पे। तो हमें सबसे पहले रैंक निकालना होगा। तो रैंक के लिए भी हमें फॉर्मूला यही यूज करना है कि जिस बंदे का रिजल्ट फेल है उसका हमें रैंक नहीं चाहिए, उसके रैंक के जगह पे N A not applicated show हो जाए। तो कैसे मैं करूंगा, इज इक्वल टू, यहां पे मैं यूज करता हूं इफ अगर ये वाली वैल्यू इज इक्वल टू मतलब J2 की वैल्यू, रिजल्ट की वैल्यू अगर फेल शो करे, यहाँ पे एफ ए आई एल लिखा हो, ठीक है ना, तो यहाँ पे प्रिंट हो जाए एन ए, मतलब नॉट एप्लीकेटेड। अगर ऐसा नहीं है तब हमारा प्रोग्राम रैंक वाले पे चलेगा। तो microsoft excel में ना रैंक के लिए एक स्पेशल formula ही बनाया गया है। तो रैंक का formula क्या होता है कि आप आर ए एन के रैंक लिखो एंड रैंक लिखने के बाद आप ब्रैकेट स्टार्ट करो, देन आप किसका रैंक निकालना चाह रहे हो, इस वाले सेल का, आई टू का, आई टू, और जब कामा एंड रैंक जो निकलेगा इस आई टू को 79% को वो कैसे रैंक देगा, तो ये पूरा आई का टोटल परसेंटेज को वो चेक करेगा, कंपेयर करेगा। तो आप क्या करो, यहाँ पे कॉमा डाल के ये पूरा यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट कर लो, ठीक है ना। सिलेक्ट करने के बाद कॉमा, अगर आपका ये वैल्यू डिसेंडिंग में है तो जीरो, असेंडिंग में है तो वन आप यूज कर सकते हो। बाय द वे हमारा ये अभी डिसऑर्डर है, मतलब कोई ऑर्डर में नहीं है, तो जनरली आपको ना जीरो अपने केसेस में लगाना है। जीरो का मतलब false, and bracket close, enter button में प्रेस करता हूं तो देखो यहाँ पे ना ये रैंक वन शो कर रहा है। एक बार चलो मैं ड्रैग करता हूँ नीचे, फिर पता चलेगा क्या प्रॉब्लम्स है। ओके, तो प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि ये ना इसको भी टू रैंक दे रहा है और इसको भी 58 वाले को भी टू रैंक दे रहा है, एंड वन ये ना 65 को भी वन रैंक दे रहा है, 79 को भी वन रैंक दे रहा है। तो आप क्या करो, बस थोड़ा सा चेंजेस करो, यहाँ पे डबल क्लिक करो और ये जो आई टू आप देख रहे हो ना, यहाँ पे एब्सोल्यूट रेफरेंस का यूज कर दो, मतलब शिफ्ट के साथ, मतलब यहाँ पे डॉलर बटन लगा दो, आई डॉलर टू एंड यहाँ पे आई डॉलर एट, बस ये ऑप्शन लगा के एंटर बटन प्रेस करो और एक बार फिर से मैं ड्रैग करता हूँ और अब देखता हूँ क्या होता है। तो देखो नाउ रैंक प्रॉपर एडजस्ट हो गया ना, समझ में आ रहा है। तो है क्या, फर्स्ट रैंक 79% फर्स्ट, 65 सेकेंड, ठीक है ना, एंड देन थर्ड वाला रैंक ऑप्शन। ओके, तो प्रॉब्लम देखो एक चीज क्या आ रहा है, 79 को 1 दिखा रहा है प्रॉपर, ठीक है, और 65 को आपको दिखा रहा है सेकेंड रैंक, बट ना थर्ड रैंक ये दिखाई नहीं रहा। थर्ड रैंक अगर परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो ये 60 होना चाहिए थर्ड रैंक, बट यहाँ पे तो इसका रिजल्ट ही नहीं है और इसलिए थर्ड रैंक वाले को छोड़ दे रहा है और फोर्थ रैंक दिखा रहा है 58 को। बट अगर जब ये बंदा फेल है तो ऐसे सिचुएशन में तो थर्ड रैंक 58 वाला ये होना चाहिए था। तो इस केसेस में तो हमारा सॉफ्टवेयर गड़बड़ हो जाएगा, हमारा ये जो वर्क है प्रॉपर गड़बड़ हो जाएगा। तो क्या करूंगा मैं इसके लिए, चलो कुछ लॉजिक इसके लिए लगाता हूँ हम लोग। इसके लिए ऐसा कुछ करना है हमें कि ये जो परसेंटेज वाला वैल्यू है ना, इस परसेंटेज वाले ऑप्शंस को ही हमें ऐसा कुछ करना है कि अगर कोई बंदा फेल है तो उसका परसेंटेज निकले ही नहीं, ऐसा कुछ लॉजिक लगाना है, तभी हमारा ये रैंक वाला फार्मूला प्रॉपर रन करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम इसके लिए ऐसा कुछ यूज करते हैं। डबल क्लिक करता हूं मैं इस पे और परसेंटेज के लिए मैं यहाँ पे यूज करता हूँ लाइक, देखो मैं यहाँ पे थोड़ा सा कस्टमाइज कर रहा हूँ कि is equal to if bracket start, है ना, is equal to if bracket start and then मैं यहाँ पे एक फार्मूला लगाता हूं मीन का फार्मूला, ठीक है ना, एम आई एन मिनिमम का फार्मूला कि अगर मिनिमम मार्क्स, ठीक है ना, फिर से एक ब्रैकेट रखता हूं, मिनिमम मार्क्स ये टोटल सब्जेक्ट्स का, यहां से यहां तक मैं सिलेक्ट कर लेता हूं, मिनिमम मार्क्स ये टोटल सब्जेक्ट का ग्रेटर देन 29 हो, ठीक है ना, तभी हमारा ये फॉर्मूला रन हो, ठीक है ना। हमने ये डाल दिया कि इफ मिनिमम मार्क्स C2 से G2, मतलब यहां से यहां तक अगर 29 से ज्यादा होगा तभी हमारा ये फॉर्मूला रन करे, अदरवाइज यहां पे शो कर जाए F या फेल, जो भी आपको शो कराना है, ठीक है ना, यहाँ पे शो कर जाए F, फेल शो कर जाए, ठीक है ना। चलो मैंने यहाँ पे एक ब्रैकेट, दो ब्रैकेट मैंने ऑन किया है, एंटर बटन प्रेस करता हूँ एक। अच्छा यहाँ पे एक लॉजिकली यहाँ पे गलती है, सॉरी, C2 से G2 यहाँ पे हमारी ब्रैकेट बंद होती है, ठीक है ना, ओके, ग्रेटर देन देन यहाँ पे एक ही ब्रैकेट तब क्लोज होगा, एंड अगर इफ मीन C2 से G2 मतलब टोटल ग्रेटर देन 29 तो तभी ये फॉर्मूला हमारा रन करे, अदरवाइज कॉमा के बाद जो ये ऑप्शन दिख रहा है ये अदरवाइज का, अदरवाइज यहाँ पे फेल शो कर जाए। तो चलो मैं एंटर बटन प्रेस करता हूँ, ठीक है। एंटर बटन प्रेस करने के बाद फिर से एक बार मैं ये पूरा का पूरा ड्रैग करता हूँ। नाउ देखो जैसे यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे एफ शो कर गया है ना, यहाँ पे हमारा एफ बटन शो कर गया। नाउ अब देखो हमारा ऑप्शन जो है कवर हो गया। अब आप देखो हमारा प्रॉपर रैंक यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है। अगर ये रैंक मैं दिखाऊं तो देखो अब प्रॉपरली हमारा ये चीज काम कर रहा है। कैसे काम कर रहा है तो देखो 79 वाला फर्स्ट, 2 पे कौन दिख रहा है 65 वाला, 3 पे देखो 58 दिखने लगा ना, 4 पे देखो 57 दिखने लगा, एंड 5 पे देखो 49% दिखने लगा। तो फ्रेंड्स ये जो लॉजिक है, कुछ लॉजिक मान के चलो रैंक का फॉर्मूला यहाँ पे सॉल्व नहीं हो रहा था हमारा, तो इसलिए हमने यहाँ पे परसेंटेज के फॉर्मूला को प्रॉपर तरीके से यूज किया कि अगर यहाँ पे परसेंटेज निकाल के आप ये रैंक निकालोगे तो फिर ये नॉट एप्लीकेटेड और फेल वाले का भी रैंक प्रोवाइड आपको कर देगा। तो ये तरीका है। अगर आप कहीं पे भी टेबुलेटिंग का वर्क कर रहे हो, लाइक मैट्रिक इंटर के रिजल्ट शीट्स वगैरह तैयार कर रहे हो, तो लॉजिकली आपको यही टोटल formula को अपना के काम करना होगा, तभी आप एक सही मायने में पूरी की पूरी रिजल्ट कैलकुलेट कर पाओगे सही तरीके से। ठीक है ना फ्रेंड्स। तो अगर कोई भी इशू जनरेट हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और लाइक तो प्लीज़ करो। ठीक है, थैंक यू।